Students, हमारा जो टॉपिक है वो है when to stop investigation. आप जब इन्वेस्टिगेशन कर रहे होते हैं, जिस तरह गाड़ी के ड्राइवर के पास पावर होती है कि वो गाड़ी चलाए या रोके, इसी तरह लीड इन्वेस्टिगेटर के पास पावर होती है कि उसने इन्वेस्टिगेशन कब ख़त्म करनी है। There are two scenarios there can be. एक, जो क्लाइंट के साथ आपका स्कोप एग्री हुआ था वो आपने अचीव कर लिया और आप समझते हैं इन्वेस्टिगेशन ख़त्म हो जानी चाहिए, आप रोक देते हैं। तो उस केस में आपने क्या किया, आपने सोचा कि अब हमारे सारे अचीवमेंट्स हो गई हैं, जो हम चाह रहे थे हमारा सब कुछ अचीव कर लिया है, now it's enough कि हम ये इसको हम कोर्ट में या क्लाइंट को हम अपडेट कर सकें कि what actually has had happened. तो आप उस केस में क्या कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेशन को वाइंड अप कर सकते हैं। सेकंड सिनेरियो ये हो सकता है, आप इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, कॉस्ट जो है अब आपको लगता है अब आप इस स्टेज पे आ गए हैं। पहले तो ये हुआ था पहला केस कि आपने सारे ऑब्जेक्टिव्स अचीव कर लिए। सेकंड सेकंड केस में ये है कि आप काम कर रहे थे तो आपको ये फील हुआ कि अब जो कॉस्ट लग रही है उसका कोई फ़ायदा नहीं है, कॉस्ट वर्सेस बेनिफिट एनालिसिस करेंगे और उसके ऊपर आप क्लाइंट को अपडेट करेंगे कि अब हमें इन्वेस्टिगेशन क्यों नहीं कंटिन्यू करनी चाहिए, आपको रीज़न बतानी पड़ेगी। सेकंड पैराग्राफ में देखिए, It is not the investigator's job to spend as much of the client's money as possible और stretch out the engagement as long as possible. कि आप सिर्फ उसके पैसे लगवा रहे हैं और एंगेजमेंट को लंबा से लंबा किए जा रहे हैं। It's up to you कि आप क्लाइंट को अलर्ट करें और उसे गाइड करें कि इन्वेस्टिगेशन फर्दर फर्दर और ज़्यादा स्ट्रेच आउट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर क्लाइंट उसके बावजूद कहता है कि नहीं आप आप इन्वेस्टिगेशन का स्कोप और बड़ा करें और स्ट्रेच करें, तो फिर आप ज़रूर करें, फिर आपने कॉपरेशन करनी है। But it is your role कि आप उसको बेस्ट सजेशन दें कि कंटिन्यू करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अगर आप कहते हैं नहीं करनी चाहिए और क्लाइंट एंडोर्स कर रहा है तो फिर आप ज़रूर कोऑपरेट करें। अगर आप कहते हैं होनी चाहिए तो फिर आप करते रहें। लास्ट पैराग्राफ में देखिए, a good fraud investigator makes reasonable recommendations throughout the work keeping in mind the best interest of the client and the cost. तो आपने हमेशा जो है कंपनी के बेस्ट इंटरेस्ट के बारे में बात करनी है। हमेशा जो क्लाइंट्स होते हैं वो हमेशा अप्रिशिएट करते हैं अगर आप उन्हें न्यूट्रल एडवाइस दें, जेन्युइन एडवाइस दें उनके हक के लिए। तो आपको अगर लगता है ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो गए हैं तो आप वैसे क्लोज कर दें। अगर आप कर रहे हैं आपको लगता है कि कॉस्ट बढ़ रही है, आगे फर्दर इन्वेस्टिगेशन करने का फ़ायदा नहीं है, तो आप क्लाइंट को ज़रूर गाइड करें। अगर वो स्टिल कह रहा है, एंडोर्स कर रहा है कि आप इसको मजीद स्ट्रेच आउट करें, तो आप उसमें क्लाइंट को अप्रिशिएट करें। सो।
जिसका लास्ट पैराग्राफ है जिसमें लिखा हुआ है the investigator who describes the reasons why continue investigation will likely be beneficial. वही बात, अगर आप रोकना चाह रहे हैं तब भी बताएं क्यों नहीं बेनिफिशियल कंटिन्यू करना, अगर आप कंटिन्यू करना चाह रहे हैं और आप उसे ये भी बताएं कि कंटिन्यू के क्या फायदे। तो this is all about when to stop investigation. ये आपने बताना है, ये आपने उसे इंश्योर करना है कि इन्वेस्टिगेशन कब तक चलानी है और कब इन्वेस्टिगेशन को रोकना है।